दोस्तों नमस्कार, नो बकवास टेक की बात। आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं अपने iPhone 14 प्लस में जियो के eSIM को इंस्टॉल। तो अभी यहाँ पे iPhone 14 प्लस में आप देख रहे हैं कि एक टावर शो हो रहा है, यानी कि उसके अंदर एक सिम पहले से डली हुई है और इसके अंदर अब हम डालने वाले हैं डुअल सिम, यानी कि दूसरा सिम जो कि होगा जियो का, और जियो का वह सिम डला हुआ है इसके बगल वाले फ़ोन में। eSIM activation के लिए हमें दो नंबर्स की ज़रूरत पड़ेगी, पहला होगा ई I D और दूसरा होगा I M E I number. ये दोनों ही नंबर्स आपने नोट करना है या सामने रखना है और ये मिल जाएंगे आपके iPhone के सेटिंग्स में जाने के बाद। आपको जाना है जनरल में और जनरल में जाने के बाद आपको टच करना है अबाउट वाले सेक्शन को, और जब आप स्क्रॉल करेंगे तो, आप ये दोनों ही नंबर्स आपको आसानी से दिख जाने वाले हैं और वहां से आप इसे नोट कर लीजिए या सामने खुला रखिए।
तो अब आपके पास ई I D और I M E I number आ चुका है, तो चलिए अब शुरू करते हैं eSIM activation का प्रोसेस। तो।
स्टेप वन, यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का मैसेज वाला ऐप खोलना है। कौन से फ़ोन का? जिस फ़ोन में आपकी जियो की सिम लगी हुई है, यानी कि इस एंड्रॉयड फ़ोन में। अब यहाँ पर हमें जाना है न्यू मैसेज, जो नीचे राइट साइड में कोने में प्लस का साइन बना होता है उसको टच करना है। तो उसमें हम आ जाते हैं न्यू मैसेज में और वहाँ हमें एक एसएमएस भेजना है 199 पे। क्या लिखना है, कोड यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा है आपको, गेट सिम स्पेस 32 डिजिट का ई I D, फिर से स्पेस और 15 डिजिट की आपकी I M E I number, और कुछ भी नहीं, ये ब्रैकेट नहीं रहेंगे उसमें। तो इस तरीके से ये वाला एसएमएस आपको भेज देना है 199 पे, तो वहाँ से आपको इमीडिएटली एक रिप्लाई आएगा। ये देखिए मेरे पास एक रिप्लाई आ चुका है। Your request for eSIM upgrade for Jio number this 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 could not be accepted as there is no registered email ID updated in your account. Kindly submit your request for eSIM upgrade after updating your email ID. To update your email ID through Jio app please click this link. तो यहाँ पे जो लिंक दिया हुआ है उस पर हमने क्लिक कर दिया। तो eSIM activation के लिए या eSIM में कन्वर्ट करने के लिए आपका ईमेल आईडी रजिस्टर्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि माई जियो ऐप को यूज़ करके हम अपने प्रोफाइल में अपनी ईमेल आईडी को कैसे ऐड करें। तो सबसे पहले तो इस माई जियो ऐप को आप डाउनलोड कर लें और लॉगिन कर लें अपने एग्जिस्टिंग जियो नंबर से। अब इसी ऐप के थ्रू हम करेंगे अपने ईमेल को अपडेट। तो लॉगिन होने के बाद इस वाले ऑप्शन को टच करेंगे तो यहाँ पे प्रोफाइल और सेटिंग का पहला ही ऑप्शन हमें मिल जाएगा, उसमें जाएंगे और यहाँ पे सबसे ऊपर ही हमें ये प्रोफाइल दिख रहा है तो उसको कर देंगे टच। तो यहाँ पे हमारी सारी डिटेल्स आ जाएंगी, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी इत्यादि। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये हमारा ईमेल वाला जो सेक्शन है वो खाली है और यहाँ पे राइट साइड में एक चेंज का ऑप्शन है, तो उस चेंज वाले ऑप्शन पे हम कर देंगे टच और यहाँ अपनी प्रेजेंट यूज वाली ईमेल आईडी को डाल देंगे, अपनी जीमेल एड्रेस को डाल देंगे। ईमेल एड्रेस भरने के बाद यहाँ नीचे हमें जनरेट ओटीपी पे टच करना है और हमारे इसी ईमेल पे एक ओटीपी।
आ जाएगी और उस ओटीपी को यहाँ पे डाल करके नेक्स्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हमारी ईमेल आईडी जो है हमारे प्रोफाइल में ऐड हो गई। लेकिन यहाँ पे एक स्टेप और करना है कि उसे वेरीफाई भी कर देना है और इस तरीके से आप ईमेल को वेरीफाई कर दें और वेरीफाई होने के बाद फिर से उस गेट eSIM वाले ऑप्शन पे वापस आ जाए। और इस बार जो रिप्लाई आया है वो पढ़ के आपको बताता हूँ मैं। Thank you for initiating the eSIM upgrade request for your Jio number this this this, your 19 digit virtual eSIM card number is this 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 this. तो अब हमें इस 19 डिजिट वाले sim card eSIM card number को नोट करके रख लेना है और इसी 19 digit eSIM card number को वापस से भेजना है 199 पर। ये रहा एसएमएस फॉर्मेट, इसमें आपको लिखना है S I M C H G space और वो 19 डिजिट। और ये वाला एसएमएस भेजते ही हमें वापस एक और रिप्लाई आ जाएगा जिसमें thank you for giving the request for SIM card eSIM upgrade for Jio number this this is, we will share an update with you in next two hours. तो यहाँ पे तीसरा स्टेप खत्म हो गया। स्टेप फोर में यहाँ पर हमें एक कॉल आएगा इस दिए गए नंबर से और वहाँ पे हमें वन प्रेस करना होगा। और जैसे ही हम इस आईवीआर कंसेंट को यस करेंगे, वन प्रेस करेंगे, उसके इमीडिएटली बाद हमें एक एसएमएस और एक ईमेल दोनों ही चीज़ें आ जाएंगी, जहां पर लिखा होगा thank you for giving consent for eSIM upgrade on your Jio number this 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 you. अब ये एसएमएस आने के बाद हमें दो घंटे के लिए वेट करना होगा और दो घंटे के अंदर या दो घंटे के बाद हमें एक इतना बड़ा एसएमएस और एक ईमेल दोनों ही प्राप्त होंगे और हमारा जो जियो सिम है वो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो इस वाले ईमेल और एसएमएस को आने के बाद हमें अपने iPhone के सेटिंग्स मेन्यू में जाना है और वहाँ पे मोबाइल डेटा में जाना है। मोबाइल डेटा में जाने के बाद वहाँ पे नीचे हमें एक ऑप्शन मिलता है ऐड eSIM का। तो इस वाले ऑप्शन को हमने ऑलरेडी टच कर दिया था और ये देखिए इसका चक्का भी जो है वो गोल गोल घूम रहा है। क्योंकि हमारे iPhone में पहले से वाईफाई कनेक्टेड है इसलिए यहाँ पे डायरेक्ट eSIM सेटअप का जो ऑप्शन हमारे पास आ जा रहा है। तो अब हम इसे टच कर देंगे, हमें कुछ भी फीड करने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक हो जाएंगी और हमारा sim card एक्टिवेट हो जाएगा। और यदि आपका iPhone जो वाईफाई से कनेक्टेड नहीं है या दूसरा सिम पहले से नहीं लगा हुआ है और उसमें डाटा एक्टिवेटेड नहीं है तो आपको ये प्रोसेस और लंबा करना पड़ेगा, आपको क्यूआर कोड स्कैन करना होगा और ये कुछ कुछ सेटअप करने होंगे। तो बेटर है कि पहले से वाईफाई से कनेक्ट कर लें या एक सिम डाल के उसमें डेटा ऑन कर लें। तो यहाँ आप रियल टाइम में देखिए कि कितना समय लग रहा है इस सिम को एक्टिवेट होने में। मैंने यहाँ पे स्पीड नहीं बढ़ाया वीडियो का। हमारे iPhone में नीचे जो है वो आप देख सकते हैं कि बफरिंग हो रही है एक्टिवेटिंग बोल के। और अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है कनेक्टिंग टू नेटवर्क। यहाँ पे और थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं कि क्या होता है। ये देखिए हमारा एक मैसेज आया यहाँ पे कि फेस टाइम और जो मैसेज ऐप है वो काम नहीं करेगा अगले चौबीस घंटे तक, तो हम वहाँ पे ओके कर देंगे और नीचे डन कर देंगे तो हमारा sim card ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो चुका है। अब यहाँ पे हम ये देखिए डन करने के बाद चेक करेंगे, ये देखिए यहाँ पे हमारे फ़ोन में दो टावर दिखने लगे। और यहाँ डेटा प्लान में भी आप देख सकते हैं एक प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। तो यानी कि हमारा जियो का eSIM जो है अब एक्टिवेट हो चुका है, ड्यूअल सिम एक्टिवेट हो चुका है हमारे iPhone 14 प्लस में। तो इस पूरे प्रोसेस को करने में हमें बहुत सारे पेशेंस की ज़रूरत है, दो से तीन घंटे लग जाते हैं। तो फिर ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलते अगली वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।